हेलो दोस्तों, welcome to study with concepts. तो देखिएगा, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि RRB NTPC के एग्जाम्स चल रहे हैं, है ना, और कुछ ही दिनों में आपके RRB NTPC CBT 1 के एग्जाम्स खत्म हो जाएंगे। तो आज 21 मार्च 2021 को जो सेकंड शिफ्ट में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। ये थोड़े से मॉडरेट टू टफ लेवल के क्वेश्चन है, है ना। फर्स्ट शिफ्ट में भी इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं और सेकंड शिफ्ट में भी, है ना। इसमें रिपीटेड क्वेश्चन जो है वो काफ़ी कम है। फर्स्ट शिफ्ट में भी, फर्स्ट शिफ्ट में तो खैर एक ही क्वेश्चन आया था रिपीटेड, बाकी सेकंड शिफ्ट में भी एक या दो क्वेश्चन है, है ना। और मैथ्स के जो क्वेश्चंस आए थे वो थोड़े से लेंदी थे, कैलकुलेटिव थे, और रीजनिंग जो आई थी वो थोड़ी इजी थी, है ना, मतलब इजी लेवल की थे उसके क्वेश्चंस। बट ये जो मैथ्स के थे वो थोड़े से कैलकुलेटिव थे, लेंदी थे। तो चलिए आइए हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आज 21 मार्च 2021 को सेकंड शिफ्ट में पूछे गए। आप शुरू से आखिरी तक इस वीडियो को देखिएगा और चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन ये था कि भारत में रेलवे का जनक किसे कहा जाता है। तो ये जो क्वेश्चन है ये जो है आपका इजी लेवल का क्वेश्चन है, तो सभी को क-, पता होगा कि भारत में रेलवे का जनक किसे कहा जाता है भैया, लॉर्ड डलहौजी जी को, है ना, लॉर्ड डलहौजी को। क्लियर। अच्छा, सबसे पहले भारत में जो रेल है वो कब चली थी? तो सबसे पहले कब चली थी भैया? सबसे पहले चली थी 1853 में। कब? 1853 में भी कब? तो 16 अप्रैल 1853 में। कहां से कहां तक चली थी? तो मुंबई से पुणे जो है वो ट्रेन चली थी। क्लियर हो गया सभी लोगों को? तो इस चीज का यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि होम्योसेपियन टर्म किसने दिया? तो होम्योसेपियन टर्म किसने दिया था? कार्ल लीनस ने। अब आपको एक कमेंट करके बताना है कमेंट बॉक्स में कि इन्होंने ये जो, अ, टर्म है होमोसेपियन ये कब दिया था। क्लियर हो गया, कार्ल लीनियस ने होमोसेपियन टर्म कब दिया था। क्लियर। अगला क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन ये था कि श्री शक्ति सैटेलाइट किस संस्था ने लॉन्च किया? तो श्री शक्ति सैटेलाइट जो है वो उन्हीं के नाम पर बेस्ड है। कौन सा? Shri Shakti institute of engineering and technology. मैं दोबारा इस क्वेश्चन को रिपीट कर रहा हूं, श्री शक्ति सैटेलाइट किस संस्था ने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया था Shri Shakti institute of engineering and technology. ये कहां पर है ये कॉलेज? ये है आपका, ये इंस्टीट्यूट कहां पर है? ये है तमिलनाडु में। क्लियर हो गया, कहां पर है ये? तमिलनाडु में। क्लियर। कौन सा? Shri Shakti institute of engineering and technology. अगला क्वेश्चन ये है कि 2021 एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट कौन नियुक्त किए गए हैं? तो 2021 एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट कौन नियुक्त किए गए हैं? तो वो है जय शाह। कौन है? जय शाह। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाली शिफ्टों में भी वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 2021 एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट कौन है? तो जय शाह है। अगला क्वेश्चन ये था कि 2018 में यूनिसेफ की यंगेस्ट ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी थी? तो हिमा दास बनी थी। ये तो काफी इजी क्वेश्चन था।
बट ये 2018 का आपसे पूछ लिया गया है ना, 2018 का CURRENT AFFAIRS का यहाँ से क्वेश्चन आपका आ गया है एग्जाम में। तो बहुत से, अ, स्टूडेंट ने वाला क्वेश्चन गलत किया था, बट ये CURRENT AFFAIRS का था, इसलिए इसको हम इजी टू मॉडरेट रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि होप मिशन कौन से देश से संबंधित है? तो होप मिशन जो है वो यूएई से संबंधित है, है ना, यूनाइटेड अरब एमिरेट से संबंधित है होप मिशन। अगला क्वेश्चन ये था कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना किस जानवर को बचाने के लिए किया गया था? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना किस जानवर को बचाने के लिए की गई थी? तो ऑप्शन थे आपके Bengal tiger, white tiger, blue whale और एक और ऑप्शन कोई सा था वो स्टूडेंट को याद नहीं है। तो इसका आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बंगाल टाइगर, है ना। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना किस जानवर को बचाने के लिए की गई थी? तो बंगाल टाइगर के लिए बचाने के लिए की गई थी। अच्छा, ये जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है कहाँ? तो ये है उत्तराखंड में। कहाँ पर है भैया? उत्तराखंड में। क्लियर हो गया। अब आप लोगों को मुझे कमेंट करके ये बताना है कि Jim national Jim Corbett national park जो है ये स्टैब्लिश कब हुआ था। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया कब हुआ था, आपको इसका सन बताना है कि कब हुआ था, कहां पर है ये? उत्तराखंड में। बंगाल गजट कब प्रकाशित हुआ? तो बंगाल गजट, अ, बंगाल गजट कब प्रकाशित हुआ था? सत्रह सौ उन्नबे, सत्रह सौ उन्यासी में, 1779 में। क्लियर हो गया सभी लोगों को। ये जो है ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पहले भी, पहले की शिफ्टों में भी पूछा जा चुका है। बंगाल गजट कब प्रकाशित हुआ था? तो 1779 में। आगे बढ़ते हैं। मराठा समाचार, मराठा समाचार पत्र की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो मराठा समाचार पत्र की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा की गई थी। अच्छा, ये जो मराठा समाचार है ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा की गई थी और बाल गंगाधर तिलक के द्वारा एक और पत्र की शुरुआत की गई थी जिसका क्या नाम था? केसर। क्लियर हो गया सभी लोगों को। तो इस चीज को भी थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा। अ-, अगला क्वेश्चन यह है कि सार्क डेवलपमेंट फंड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिएगा, अगर एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ सार्क का अगर आपसे हेडक्वार्टर पूछता तो वो कहाँ पर है? वो कहाँ पर है आपका? नेपाल में। नेपाल में कहाँ पर है? काठमांडू में, है ना, काठमांडू में। लेकिन आपसे पूछा गया है कि सार्क डेवलपमेंट फंड का हेडक्वार्टर कहाँ है, उसका मुख्यालय कहाँ है, तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? थिम्पू में है। थिम्पू कहाँ पे? भूटान में। क्लियर हो गया सभी लोगों को। तो ये दोनों क्वेश्चन ध्यान रखिएगा कि अगर आपसे सार्क का अगर हेडक्वार्टर पूछेगा तो आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा क्या? काठमांडू, नेपाल, ठीक। और अगर आपसे सार्क डेवलपमेंट फंड के अगर बारे में पूछेगा, उसका हेडक्वार्टर पूछेगा, तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? थिम्पू, जो कि कहाँ है? भूटान में। क्लियर हो गई ये वाली चीजें। अगले क्वेश्चन की ओर चले चलेगा। अगला क्वेश्चन ये है, है ना, अगला क्वेश्चन क्या है? 72वां अनुच्छेद किससे संबंधित है? अच्छा, ये केसर की जगह केसरी कर लीजिएगा, है ना, केसरी, हाँ।
चलो, बहत्तरवां अनुच्छेद किससे संबंधित है? तो 72 आर्टिकल जो है, बहत्तरवां आर्टिकल जो है वो किससे संबंधित है? तो राष्ट्रपति के क्षमादान से संबंधित है। मतलब राष्ट्रपति के पास एक पावर होती है कि वो उन्हें क्षमा कर सकता है। क्लियर? किसके अकॉर्डिंग? बहत्तरवें आर्टिकल के अकॉर्डिंग, 72वें अनुच्छेद के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है, केंद्रक व कोशिका झिल्ली मीन्स सेल मेम्ब्रेन के मध्य, मीन्स सेल मेम्ब्रेन के बीच कौन सा द्रव मीन्स फ्लूइड पाया जाता है? तो जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसके बीच कौन सा फ्लूइड पाया जाता है हमें ये बताना है। तो बहुत इजी क्वेश्चन है और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले के शिफ्टों में पूछा जा चुका है। तो ये NTPC cbt 2 में भी पूछा जा सकता है और Rrc group D में भी पूछा जा सकता है। सो सेल मेम्ब्रेन के बीच कौन सा फ्लूइड पाया जाता है? तो साइटोप्लाज्म पाया जाता है। अगला क्वेश्चन यह है कि रंजन गोगोई से पहले भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो वो थे दीपक मिश्रा, है ना। मतलब रंजन गोगोई के पहले भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे? तो दीपक मिश्रा थे, जो कि फोर्टी फिफ्थ नंबर के थे, और रंजन गोगोई फोर्टी सिक्स्थ नंबर के थे। और अभी प्रेजेंट में फोर्टी सेवंथ नंबर के chief justice of India CJI कौन है? तो वो है अरविंद बोबड़े जी। कौन है? अरविंद बोबड़े जी। तो इस चीज का भी ध्यान रखिएगा कि अरविंद बोबड़े जी अभी हाल ही में कौन से नंबर के सीजेआई हैं, तो वो है फोर्टी सेवंथ नंबर के। क्लियर? अब ये एक ऑड वन आउट का क्वेश्चन था, तो यहाँ पर देखिए क्या दिया गया था, चार ऑप्शन थे, हमें बताना है कि इसमें से विषम कौन सा है। तो ओम दिया है, पास्कल दिया है, टाइम दिया और वोल्ट दिया है। तो ये जो ओम होता है ये रेजिस्टेंस की, ये रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट होती है। पास्कल जो होती है वो प्रेशर की एसआई यूनिट होती है। वोल्ट जो होती है वो किसकी एसआई यूनिट होती है? ये होती है पोटेंशियल डिफरेंस की। बट ये जो टाइम है, ये टाइम ही एक यहां पर आपकी क्या हो जाएगी, मतलब टाइम की यूनिट क्या हो जाएगी, एसआई यूनिट सेकंड हो जाएगी। क्लियर? तो यहां पर अगर सेकंड दिया होता तो तो ठीक था, बट यहां पर टाइम की यूनिट सेकंड होती है, ना कि टाइम खुद एक एसआई यूनिट है किसी चीज की। क्लियर? तो इसलिए हमारा यहां पर ऑड क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि बाबर का पुराना नाम क्या था। तो भैया बाबर का पुराना नाम क्या था, जहीरुद्दीन। क्लियर हो गया, बाबर का पुराना नाम क्या था, जहीरुद्दीन। क्लियर? चलो अब आपको यहाँ पर कमेंट में मुझे कमेंट करके बताना है कि पानीपत का, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था, तीसरा युद्ध कब हुआ था, यह आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। क्लियर हो गया? चलिए अगला क्वेश्चन है कि स्वेज नहर, ये नहर लिखा है ना, स्वेज नहर किसको किसको अलग करती है। तो ध्यान दीजिएगा, ये अच्छा क्वेश्चन है, मैं इसको यहाँ वेरी इंपॉर्टेंट लिख दे रहा हूँ, आने वाले शिफ्टों में पूछा जा सकता है कि जो स्वेज नहर है किसको किसको अलग करती है। तो स्वेज नहर अलग करती है लाल सागर और भूमध्य सागर को। मीन स्वेज नहर जो है वो रेड सी और मेडिटेरियन सी को अलग करती है। क्लियर हो गया सभी लोगों को? चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रेड क्रॉस का मुख्यालय मींस रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर कहाँ है, ये हमसे पूछा गया। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर कहाँ है भैया, जेनेवा स्विट्जरलैंड में। अच्छा एक चीज और ध्यान रखिएगा कि ये जो रेड क्रॉस है, तो रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा, जाता है और पहले की शिफ्टों में पूछा जा चुका है, तो आने वाली शिफ्टों में पूछा जा सकता है, इसलिए मैं इसको बता देता हूं कि रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है भैया, 8 मई को मनाया जाता है। क्लियर? चलेगा। रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? तो 8 मई को मनाया जाता है, एट्थ ऑफ मई को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन शास्त्रीय नृत्य क्लासिकल डांस नहीं है। अब देखिएगा इसको आप लोग मुझे एक बार कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर करेक्ट क्या होगा, क्योंकि बच्चों के ऑप्शंस के अकॉर्डिंग ये जो उड़ीसी, ओडिसी, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी और मोहिनीअट्टम है, ये सभी क्या है? क्लासिकल डांस है। ये सभी क्या है? शास्त्रीय नृत्य है। इनमें से ऐसा कोई भी नहीं है जो एक क्या हो आपका लोक नृत्य हो, फ्लो, फ्लोक डांस हो। क्लियर? तो इस मुझे ऑप्शंस शायद थोड़े से डिफरेंट लग रहे हैं। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या यही ऑप्शन थे क्या एग्जाम में। क्लियर? अगर ये ऑप्शन नहीं थे तो कौन सा एग्जाम में था ऑप्शंस, ये आप लोग मुझे बताइएगा। क्लियर? तो उड़ीसी जो है वो उड़ीसा का है, भरतनाट्यम, ये सभी आप लोगों को पता है। क्लियर हो गया? चलेगा, आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा, सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश आने में कितना समय लगता है? तो सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश आने में कितना समय लगता है? तो 8 मिनट 16 सेकंड लगते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये रिपीटेड क्वेश्चन है। क्लियर? ये पहले के शिफ्टों में पूछा जा चुका है। सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश आने में कितना समय लगता है? 8 मिनट 16 सेकंड। अगला क्वेश्चन यह है कि भारत में पहली बार सेवा कर मींस सर्विस टैक्स कब लागू हुआ? तो भारत में पहली बार जो सर्विस टैक्स लागू हुआ था वो उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। कब हुआ था? 1994 में भारत में पहली बार सर्विस टैक्स सेवा कर लागू हुआ था। क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन यह है कि जो पित्त रस है मींस बाइल जूस, वो कहाँ से निकलता है? तो ये निकलता है आपके लीवर से। लीवर मीन्स क्या? यकृत से आपके निकलता है। क्लियर हो गया। बाइल जूस कहाँ से निकलता है? लीवर से निकलता है, यकृत से निकलता है। अगला क्वेश्चन ये था कि भारत की सीमा किस देश से नहीं लगती? तो ऑप्शन में था चाइना, बांग्लादेश, म्यांमार और तजाकिस्तान। तो भारत की जो सीमा है वो चाइना से भी लगती है, बांग्लादेश से भी लगती है और म्यांमार से भी लगती है, लेकिन तजाकिस्तान से नहीं लगती। तो इसलिए आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तजाकिस्तान। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दिलवाड़ा का जैन मंदिर जो कि कहां पर है भैया? दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहां पर है? राजस्थान में है, है ना, माउंट आबू राजस्थान। तो जो दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वो किससे संबंधित है? तो ऑप्शन थे आपके केदारनाथ, बद्रीनाथ, आदिनाथ या फिर जगन्नाथ। तो दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है जो कि राजस्थान में है वो आदिनाथ से संबंधित है। किससे संबंधित है? आदिनाथ से। तो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आदिनाथ। जो हडसन रिवर है, है ना, हडसन नदी किस शहर से होकर गुजरती है? तो आपके ऑप्शन में न्यूयॉर्क था, पेरिस था और दो ऑप्शन और थे, वो स्टूडेंट को याद नहीं थे। तो हडसन नदी जो है वो न्यूयॉर्क से होकर गुजरती है। कहाँ से होकर गुजरती है? न्यूयॉर्क से। कौन सी नदी? हडसन नदी। कौन सी रिवर? हडसन रिवर। क्लियर हो गया यहाँ पर सभी लोगों को। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि ऑड वन आउट का क्वेश्चन था। देखेगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिख दे रहा हूँ, आने वाली शिफ्टों में पूछा जा सकता है। तो ये जो क्वेश्चन है थोड़ा सा मैं इसको इजी टू मॉडरेट में कहूंगा। देखेगा, P Chidambaram stadium, Eden Garden stadium, Wankhede stadium और पीटर सॉल्ट स्टेडियम। तो हमें बताना है कि इसमें से विषम कौन सा है, हमें ये बताना है। तो देखिएगा ये जो पी चिदम्बरम स्टेडियम है ये भी आपके क्रिकेट का है, ईडन गार्डन स्टेडियम भी क्रिकेट का है, वानखेड़े स्टेडियम भी क्रिकेट का है, लेकिन जो पीटर सॉल्ट स्टेडियम है जो कि कहां पर है आपका वेस्ट बंगाल में है ना, <coughs> सॉरी, तो ये जो पीटर सॉल्ट स्टेडियम है ये आपका फुटबॉल का स्टेडियम है। किसका स्टेडियम है? फुटबॉल का। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये कि P Chidambaram, Eden Garden, Wankhede और पीटर सॉल्ट, इनमें से हमें विषम बताना था, ऑड बताना था। तो P Chidambaram, Eden Garden, Wankhede ये तीनों आपके क्रिकेट के स्टेडियम है, लेकिन ये जो पीटर सॉल्ट स्टेडियम है ये आपका कहाँ, किस चीज का है, कौन से खेल का है? तो फुटबॉल का है। क्लियर? तो इसलिए आपका यहाँ पर पीटर सॉल्ट स्टेडियम ऑड हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि वन स्टॉप शॉप स्कीम कब लागू हुआ। तो देखिएगा ये CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन है आपके कि वन स्टॉप शॉप स्कीम जो है वो जुलाई 2020 में लागू हुआ था। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, पृथ्वी अपने केंद्र पर कितने डिग्री पर झुकी है? तो पृथ्वी अपने केंद्र पर 23 पॉइंट या ऐसा कह लो 23 1/2 डिग्री पर झुकी है या 23.5 डिग्री पर झुकी है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। क्लियर? अगला क्वेश्चन, 16 बिट्स में कितने कलर्स होते हैं? तो देखिएगा यहाँ पर जो ऑप्शन थे वो बहुत पास पास थे, है ना, बट इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 65,536। तो मैं इसको थोड़ा सा आपके लिए इजी टू मॉडरेट कह रहा हूं क्योंकि ऐसे क्वेश्चनों में होता क्या है जिसमें वैल्यू पूछी जाती है उसमें जो ऑप्शंस होते हैं वो बहुत पास पास के होते हैं, तो स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूज हो जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है कि 16 बीट्स में कितने कलर्स होते हैं? तो 65,536 कलर होते हैं। क्लियर हो गया। तो ये क्वेश्चन थे फ्रेंड्स आज के सेकंड शिफ्ट के, है ना, 21 मार्च सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन थे। क्लियर? इसकी जो पीडीएफ है ये मैं आप लोगों को अपने telegram channel पर दे दूंगा और telegram channel की जो लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी गई है, तो बिल्कुल आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, telegram channel की लिंक पर क्लिक करके हमारा telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा, तो आपको वहां से इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर? अगर आज की क्लास अगर अच्छी लगी हो, ये क्लास अच्छी लगी हो तो भैया लाइक करिएगा और आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि किस किस का आज पेपर था, उन्होंने कितने अटेम्प्ट करे और जो जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे हैं उसका कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। क्लियर? और इस क्लास को शेयर भी करिएगा। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा और उन्हें भी सब्सक्राइब करने को कह दीजिएगा। क्लियर? हमारे चैनल पर cbt 2 NTPC cbt 2 और ग्रुप डी की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, है ना। तो जो मैथ्स की और रीजनिंग की लाइव क्लासेस लग रही हैं, तो मैथ्स की जो क्लास है वो साढ़े ग्यारह बजे से स्टार्ट है और रीजनिंग की जो क्लास है वो चार बजे शाम में है। क्लियर? तो बिल्कुल आप सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर लाइव क्लास आइएगा और डाउट अपने पूछेगा। मैं लाइव क्लास यहाँ पर इसलिए ले रहा हूँ ताकि वहीं की वहीं बच्चा अपना डाउट पूछ ले और डाउट क्लियर कर ले, है ना। वरना मैं क्या कर सकता था, रिकॉर्डिंग वीडियो डाल के भी यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर सकता था, बट लाइव क्लास में इसलिए ले रहा हूँ ताकि आप वहीं की वहीं अपना कंसेप्ट समझ लीजिए और कहीं पर भी डाउट है तो तुरंत फैकल्टी से पूछ लीजिए। क्लियर हो गया? चलिए, तो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।